दोस्तों, मैं शुरू में ही आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि जब आपका 2000 साल था तो उस टाइम जो ईओटी ओवरहेड crane के लिए operator रहता था बहुत ही कम था, इसीलिए डिमांड आपका बहुत ज़्यादा था। इसके बाद आपका क्या हुआ, 2006 के बाद से, ठीक है, जो भी आपका ईओटी ओवरहेड crane का operator है, इसका अच्छा अच्छा जो कंपनी रहता है, कंपनी में इंटरव्यू होने लगा। जो बहुत अच्छा से इंटरव्यू दे देता है उसका ज्वाइनिंग हो जाता है, और जो लटर पटर इंटरव्यू देता है इसका ज्वाइनिंग होना बहुत मुश्किल है। और अभी आपका चल रहा है 2022, तो 2022 में आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस बनाना है। सिर्फ crane आप बढ़िया चला लेते हैं इससे उतना मतलब नहीं रहता है, लेकिन जब आपका इंटरव्यू होगा तो उस टाइम तो आपके पास crane नहीं ना रहेगा। उस टाइम ऑफिस में बैठ के आगे वाला जो आपका इंटरव्यू ले रहा है उसको बहुत अच्छा से आपको समझाना है। जैसे एक नंबर क्वेश्चन में क्या आ जाता है, ईओटी ओवरहेड crane जो आप चलाइएगा तो इसके लिए आपको खुद को क्या-क्या सेफ्टी लेना जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। देखिएगा, मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूं और इंडस्ट्रियल के अंदर में जो काम होता है उसका ही वीडियो बनाकर आप लोगों को शेयर करता हूं। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं, जिस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताऊंगा और एकदम सेम टू सेम मैच होगा ही होगा। तो जब आपको सिर्फ ईओटी ओवरहेड crane में जो operator रहता है, जिसको हम लोग crane Driver बोलते हैं, ठीक है, तो पहले जो आपको पूछा है कि आप खुद के क्या-क्या सेफ्टी देखने के बाद crane चलाइएगा या आपको खुद को क्या-क्या सेफ्टी लेना जरूरी है। एक नंबर में आ जाता है आपका लाइट, ठीक है। अगर लाइट का बात आप नहीं बोलिएगा तो समझ लीजिए कि आप इंटरव्यू में शुरू में ही फेल हो गए, क्योंकि जब भी आप कोई भी कंपनी में ड्यूटी कीजिएगा तो कंपनी में क्या होता है, डे और नाइट तीन सौ पैंसठ दिन आपका कंपनी रनिंग रहता है। आपका ड्यूटी नाइट पे भी हो सकता है और डे पे भी हो सकता है। तो जब आप ईओटी crane को चलाइएगा, मतलब एक ड्राइवर के रूप में ड्यूटी ज्वाइन कीजिएगा या एक operator के रूप में ड्यूटी ज्वाइन कीजिएगा तो लाइट का बात आपको किस लिए पहले बताना है, बढ़िया से हर चीज़ दिखाई देगा तभी आपको crane चलाने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। अगर लाइट का बात आप नहीं बोलिएगा तो अंधेरा में तो आप नहीं ना चला सकते हैं। और ड्राइवर रहता है, कोई कोई crane में देखिएगा केबिन में बैठा हुआ रहता है, कोई कोई आपका रिमोट वाला crane रहता है और नीचे से ही ऑपरेट करता है। मतलब एक रिमोट सिस्टम भी crane होता है और एक मैनुअल वाला, जैसे हम लोग मास्टर कंट्रोल दे के चलाते हैं। तो रिमोट वाला crane रहता है, ज़्यादातर देखिएगा छोटा छोटा पाँच टन दस टन ये सब में रिमोट सिस्टम रहता है। लेकिन जब आपका दस टन से बड़ा मतलब crane हो जाता है, डबल गडर का crane हो जाता है, तब आपका मास्टर कंट्रोल सिस्टम में रहता है और आपका केबिन बना हुआ रहता है। केबिन में क्या होता है, ड्राइवर बैठ के ही आपका चलाता है। तो पहला ही नंबर में आपको बताना है कि हमारा लाइट बहुत अच्छा मतलब चाहिए, क्योंकि हमको बढ़िया से दिखाई देगा तभी हमको crane चलाने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। अभी दो नंबर में हमारा क्या आ जाता है, दो नंबर में आ जाता है आपका बेल, या जिसको हम लोग हूटर बोलते हैं। क्योंकि अगर आप बेल और हूटर के बारे में नहीं बताइएगा तब क्या होगा, आगे वाला आदमी समझ जाएगा कि ये कोई भी कंपनी में ड्राइवरी या crane operator में नहीं था, नहीं तो स्टेप बाय स्टेप हम लोगों को ज़रूर बताता। crane में बेल या हूटर नहीं रहेगा तो आप काम कैसे कीजिएगा, क्योंकि इतना ऊंचाई से तो आपको दिखाई नहीं, मतलब दिखाई देगा, लेकिन कितना चिल्लाइएगा, चिल्ला चिल्ला के तो काम नहीं होगा। लेकिन देखिएगा हर crane में एक बेल लगा हुआ रहता है या आपका हूटर लगा हुआ रहता है। एक बार हूटर को जैसे ही दबाइएगा, नीचे जितना सारा आदमी रहेगा टोटली आप ही के तरफ देखेगा। कोई अगर आपका काम हो रहा है, जैसे स्टील प्लांट में बहुत टाइप का काम होता है, जैसे सीसीएम में आपका टोंडी हटाने का काम होता है, लैडल लेके आते हैं, देखिएगा बीस टन तीस टन चालीस टन लैडल लेके आ रहे हैं। उस टाइम आप हुटर मारिएगा तो देखिएगा सब साइड हो जाता है कि भाई लैडल आ रहा है, क्या कि बहुत ही रिक्सी चीज़ रहता है। तो दो नंबर में आपको बताना है हुटर और बेल के बारे में। जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ बोल के थोड़ा थोड़ा करके आपको लंबा करके बता दे रहा हूँ, लेकिन जब आप अपने से बताइएगा तो छोटा छोटा भी बताइएगा तो चलेगा, क्योंकि हमको पूरा समझाना पड़ता है। अगर नहीं समझाएंगे तो आप लोगों की तरफ से क्या होगा, कमेंट आ जाएगा कि वीडियो में हमको ठीक से समझ में नहीं आया। अभी तीन नंबर में आपको क्या बताना है, तीन नंबर में आपको सेफ्टी के बारे में बताना है कि crane में जो आप चढ़ गए, चढ़ने के बाद सिर्फ जाकर मास्टर कंट्रोल एक नंबर दो नंबर तीन नंबर करने से नहीं होगा।
crane चलाने से पहले कुछ कुछ चीज़ जो है वो आपको देखना है। क्या क्या देखना है? एक होता है आपका मेन होस्ट, दूसरा होता है एक्सोलरी होस्ट, ठीक है, तीसरा होता है हमारा एलटी और चौथा होता है हमारा CT. Main hoist, auxiliary hoist, LT और सीटी, चारों में आपका लिमिट स्विच लगा हुआ है या नहीं है, ये आपको देखने के बाद crane चलाना है। या कोई जगह में अगर आप इंटरव्यू दे रहे हैं तो उस जगह में आपको बताना है। देखिएगा ज़्यादातर क्या होता है, बहुत सारा crane में आपका मेन होस्ट, एक्सुलरी होस्ट में तो लिमिट आपको मिल जाएगा, लेकिन कुछ कुछ crane में एलटी में और सीटी में नहीं मिलेगा। जब आपका crane नया रहेगा उस टाइम आपको एलटी और सीटी पे भी लिमिट लगा हुआ रहेगा। देखिएगा मैं एक लाइव वीडियो बना के आप लोगों को हर चीज़ दिखाया था कि कौन-कौन सा लिमिट रहता है और किस हिसाब से काम करना पड़ता है। तो इस जगह में तो आपसे पूछ दिया सेफ्टी के बारे में, ये जो तीन गो सेफ्टी के बारे में मैं बताया हूँ एक नंबर पॉइंट में, यही तीन सेफ्टी के बारे में आपको बताना है। जैसे जब आपसे क्वेश्चन पूछा तो तुरंत आपको बताना है लाइट, हुटर या बेल कुछ भी बोल सकते हैं और लिमिट स्विच। तो हो गया एकदम तुरंत दो सेकंड के अंदर में आंसर। ये तीनों के बारे में जब आप बता दीजिएगा तो आगे वाला आदमी समझ जाएगा नहीं ये बहुत दिन से काम कर रहा है और बहुत अच्छा नॉलेज है। क्योंकि ईओटी ओवरहेड crane का जो operator रहता है इसके लिए तीन चीज़ बताना बहुत ज़रूरी रहता है। अभी जब आपका दो नंबर क्वेश्चन आ जाएगा तो दो नंबर में क्वेश्चन में आएगा क्या कि जो main hoist, auxiliary hoist, LT और सीटी, इसमें जो लिमिट स्विच आपका लगा हुआ रहता है ये कौन-कौन सा लिमिट स्विच रहता है। तो इस जगह में आपका दोनों में सेम रहता है। एक में रहता है आपका रोटरी लिमिट स्विच और दूसरा में आ जाता है आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच, ठीक है। <clears throat> क्योंकि जो आपका प्रोडक्टिव पैनल रहता है ना, प्रोडक्टिव पैनल में आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच का कनेक्शन दिया हुआ रहता है, ठीक है, मैं थोड़ा खोल के बता दे रहा हूँ। और मेन होस्ट और एक्सुलरी होस्ट में रोटरी लिमिट स्विच का कनेक्शन दिया हुआ रहता है। तो ये दोनों जो लिमिट स्विच है इसका सिर्फ आपको नाम बताना है, काम नहीं भी बताइएगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद जो एलटी है, तो एलटी में हमारा कौन सा लिमिट स्विच रहता है, तो एलटी और सीटी में सेम लिमिट स्विच रहता है, जो हम लोग क्या बोलते हैं इसको, लीवर टाइप लिमिट स्विच। देखिएगा इससे पहले भी मैं वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ।
Rotary limit switch, gravity limit switch और लीवर टाइप लिमिट स्विच, और एक लिमिट स्विच आप लोगों को हम बताए थे कि वाइट लिमिट स्विच। तो ग्रेविटी लिमिट स्विच भी आप बोल सकते हैं या वाइट लिमिट स्विच भी बोल सकते हैं। तो ये जो लिमिट स्विच का नाम है, सिर्फ आपको नाम बताना है, काम नहीं भी बताइएगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी दोस्तों तीन नंबर पॉइंट में मैं आप लोगों को जो पॉइंट बताऊंगा, ये बहुत अभी के डेट में कॉमन क्वेश्चन है। जब भी आप कोई भी अच्छा कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा तो जो अभी तीन नंबर पॉइंट में मैं क्वेश्चन बताऊंगा आप लोगों को और आंसर भी बताऊंगा, तो देखिएगा ज़्यादातर अभी के डेट में पूछा जा रहा है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये सब तो आपको पूछेगा ही पूछेगा, और इसके साथ आपको और कौन सा क्वेश्चन पूछेगा, अगर आप लैडल crane चला रहे हैं या मैग्नेट crane चला रहे हैं या ब्लेड आर्ट का crane चला रहे हैं, अब crane कौन सा चला रहे हैं, उस crane का नाम क्या है, लैडल crane चलाते हैं या मैग्नेट crane चलाते हैं या आप ब्लेड आर्ट का crane चलाते हैं। हर crane का अलग-अलग नाम होता है। जब आप इंटरव्यू में बैठिएगा तो पहले ही क्या होता है, कुछ कुछ कॉमन क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई आप कौन सा crane का ड्राइवर है या कौन सा crane का operator है। नाम लैडल crane का है, कोई बताता है मैग्नेट crane का है, कोई बताता है ब्लेड हेड का crane का है। तो पहले कौन सा crane का ड्राइवर है वो भी तो जानना जरूरी है, नहीं तो उल्टा पुल्टा बताने से थोड़ी होगा, कभी नहीं होगा। अभी दोस्तों चार नंबर पॉइंट में मैं आप लोगों को बताऊंगा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को चारे क्वेश्चन जो बताऊं मतलब बता रहा हूँ ना, आप कभी भी मिला के देख लीजिएगा। कोई भी जब अच्छा कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा ये चार क्वेश्चन के बारे में आपसे पूछेगा ही पूछेगा। यूट्यूब में आपको बहुत टाइप का वीडियो मिल जाएगा, लेकिन ये जो 2006 है ना, ये सब अभी बंद हो गया है, ये सब ज़माना अब रहा नहीं। आपको 2022 के साथ चलना है और 2022 के साथ आपको जवाब देना है। और पहले क्या होता था, थ्योरी थोड़ा-थोड़ा बता देने से काम चल जाता था। अभी के डेट में 2022 में चाहे जीएम बोलिए या ईवीपी बोलिए, ये लोग भी थोड़ा-थोड़ा काम जान गया है। आप गलत आंसर दे रहे हैं या सही आंसर दे रहे हैं, कोई भी कंपनी में जब इंटरव्यू दीजिएगा तो ये दोनों भी आपसे कुछ-कुछ क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि इन लोगों को भी नॉलेज रहता है। और अभी के डेट में थ्योरी आप उतना बढ़िया नहीं भी जान रहे हैं, चाहे मान लीजिए कि जैसे मैं इलेक्ट्रिकल का वीडियो बनाता हूँ, डिप्लोमा, आईटीआई या बीटेक, ये तो आदमी कर लेता है, लेकिन इसके साथ-साथ प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जैसे आज मैं ईओटी ओवरहेड crane का operator का वीडियो बना के समझा रहा हूँ, लेकिन जो इलेक्ट्रिकल में काम कर रहा है उसके लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि ये सब वीडियो देखिएगा यूट्यूब में आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं टोटली आप लोगों को प्रैक्टिकल जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करता हूँ। और जो कंपनी में मैं ड्यूटी करता हूँ ना, उस कंपनी में किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है वही क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मैं खुद किस टाइप का क्वेश्चन पूछता हूँ वो भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। चार नंबर में दोस्तों आ जाता है, चाहे आप लैडल crane चला रहे हैं या मैग्नेट crane चला रहे हैं या आप पंजी crane चला रहे हैं या आप ब्लेड हेड का crane चला रहे हैं, तो ये चारे crane क्या होता है, ज़्यादातर हम लोगों को चालू रहता है स्टील प्लांट में, ठीक है। तो जो लैडल crane है या मैग्नेट crane है या पंजी crane है या ब्लेड हेड का crane है, इसमें कौन सा सीलिंग रोप आपका लगा हुआ रहता है और कितना एमएम का रहता है। जैसे मैं एक छोटा एग्जाम्पल देकर आप लोगों को समझा दूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। एक सत्तर टन का मैं crane ले लेता हूँ, ठीक है। सत्तर टन का crane में आप ज़्यादातर देखिएगा कि 25 एमएम का ही आपका वायर रोप लगा हुआ रहता है। लेकिन इसमें आपसे क्या पूछेगा, जो आपका सीलिंग रोप बोल बोल सकता है या वायर रोप भी बोल सकता है, लेकिन जो वायर रोप हो या सीलिंग हो, इसमें से आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है। आपको जानना जरूरी है कितना एमएम का वायर रोप है और क्या चीज़ का है, मतलब ये स्टील का है या दूसरा कंपनी, मतलब जैसे बहुत तरह अलग अलग टाइप का वायर रोप होता है, ठीक है। कुछ कुछ देखिएगा वायर रोप का नाम हम इसी वीडियो में लिख देंगे तो क्या होगा, आप लोग पढ़ लीजिएगा तो पता चल जाएगा। लेकिन इसमें कॉमन होता है, कॉमन क्या होता है, जब भी आप आंसर दीजिएगा तब भी आपको तुरंत बताना है कि स्टील वायर रोप लगा हुआ रहता है। स्टील वायर रोप इसलिए मैं बोल रहा हूँ, चाहे कोई भी वायर रोप रहे, लेकिन बिना स्टील का आपका लगाएगा नहीं और बिना स्टील वाला आपका चलेगा भी नहीं। ये कॉमन जैसा हो गया। जैसे सत्तर टन का crane रहे या 120 टन का रहे या आपका 10 टन का रहे या आपका 15 टन का रहे, लेकिन चाहे कितनों भी छोटा crane रहे या बड़ा crane रहे, स्टील वायर रोप रहता है। लेकिन इसमें क्या होता है, अलग अलग टाइप होता है। जैसे जब आप इंटरव्यू दीजिएगा तो इसी टाइप से आपको छोटा छोटा क्वेश्चन पूछता है कि स्टील वायर रोप हो गया और आपका कितना एमएम का, 25 एमएम का, इतना ही आपको बताना है, ज़्यादा तामझाम में जाना भी नहीं है। और अगर मान लीजिएगा कोई आपसे पूछ रहा है कि इसका भी टाइप के बारे में बताइए, तो आप कुछ कुछ टाइप के बारे में बता सकते हैं। ऑलरेडी मैं वीडियो में आप लोगों को दे दिया हूँ, पढ़ लीजिएगा, आराम से बता सकते हैं, लेकिन उतना पूछेगा नहीं। स्टील वायर रोप जैसे ही बोल दीजिएगा और 25 एम एम या मान लीजिए 16 एम एम, आप जहाँ पे मान लीजिए देखे हैं या जहाँ पे आप ड्राइवरी या crane operator किए हैं, तो ये सब चीज़ क्या होता है, कॉमन चीज़ होता है, ये सब देख के रखना पड़ता है। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को चार गो क्वेश्चन और आंसर के बारे में बताया हूँ, लेकिन एक तरफ से देखा जाए तो मैं टोटली 15 से 20 क्वेश्चन और आंसर के बारे में बताया हूँ। नेक्स्ट इसी टाइप का और एक वीडियो बनाऊंगा, उस पर भी आप लोगों को 15-20 क्वेश्चन का आंसर भी बताऊंगा। और जैसे आज इस वीडियो में मैं चार गो पॉइंट दे के समझाया हूँ, उस पर भी आप लोगों को चार या छः गो पॉइंट दे के समझाऊंगा। कभी भी कोई भी कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। वीडियो अच्छा है तो जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा उतना अच्छा है। नमस्कार, जय हिंद।